तो कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज हम अपना न्यू ब्लॉग, आज के नए दिन की शुरुआत। और सुबह के बज रहे हैं साढ़े पाँच और आज बृहस्पतिवार है और मैं Visnu bhagwan का व्रत रखती हूँ। तो पूजा तो मैंने कर ली है, दिखाती हूँ मैंने अभी कहाँ पूजा की थी। दोस्तों ये है मेरे Visnu bhagwan, अभी यहीं पे मैंने पूजा की थी, अभी यहीं पे कथा की थी। और, और दिन तो रीशु अभी तक सोया रहता था, लेकिन आज इसको पता था कि आज मम्मी का व्रत है और मम्मी पूजा करेगी, तो ये भी मेरे साथ साथ उठ गया था। और फिर आधे पूजे में ही इसको मेरे पास लेके आना पड़ा सबको, नहीं तो इसने रो रो के रो रो के पूरा घर में ये। तो मम्मी लगी है वो देखो साफ सफाई में। मम्मी रोड पे क्यों झाड़ू लगा रही है? रोड पे क्यों झाड़ू लगा रहे हो? रोड पे सफाई कर रही है मम्मी, वो पत्ते इकट्ठे कर रही है, आम के पत्ते गिरे हुए हैं ना उधर। ये देखो सुबह का नज़ारा कुछ ज़्यादा ही अच्छा है। कहने को अभी साढ़े पाँच ही बज रहे हैं और सूर्योदय भी हो गया है और लालिमा भी ख़त्म हो गई है। अब सूर्य भगवान पीले पीले से दिख रहे हैं, आप लोग देख रहे होंगे वीडियो में। ये खेत अभी खाली पड़े हैं और कुछ खेतों में धान बो दिया गया है। और आपने पंचायत वेब सीरीज़ देखी होगी, सेम वैसी टंकी है हमारे यहाँ भी। इस टंकी पे चढ़ने के बाद ना पूरा गांव दिखता है। मैं किसी दिन जाऊंगी ऊपर तो आप लोगों को दिखाऊंगी, कितना मस्त लगता है। और हमारा गांव तो वैसे भी बहुत सुंदर है क्योंकि बहुत ज़्यादा हरियाली है यहाँ पे। यह है मेरा घर। ये मम्मी ने कूड़ा इकट्ठा किया, मम्मी इसको जलाएगी कूड़े को। और ये रीशु है जो कि सो के उठ गया है और मिट्टी खाने के लिए बेचैन है ये। इसको मतलब ये सोच रहा है ना मम्मी मुझे कब नीचे रखे और कब मैं घास और मिट्टी उठा के खाऊं। जब मैं पूजा कर रही थी ना उस समय भी ये बार बार मिट्टी उठा रहा था मुट्ठी में। और Visnu bhagwan का जब वो कथा कहते हैं तो, तो बोलते नहीं है कुछ भी। बड़ी मुश्किल से आज मेरी पूजा कंप्लीट हुई है। पता है मैं इसी वजह से आज बहुत जल्दी उठी थी कि जल्दी उठूंगी तो मैं पूजा कर लूँगी, रीशु तब तक सोया रहेगा। लेकिन ये, ये जो बच्चा दिख रहा है ना आपको, इसके चेहरे पे मत जाना, इतना मासूम नहीं है ये। ये तुरंत उठ गया। जैसे मैं नहा के मैंने पूजा की थाली तैयार की और जैसे मैंने कथा स्टार्ट की वैसे ये लड़का उठ के रोने लग गया है उसी समय। अब फिर क्या, फिर तो इसको सिर्फ मम्मी चाहिए। सुबह का टाइम था, इसको लगा शायद मम्मी चली गई कहीं मुझे छोड़ के। दोस्तों मैं अपने घर का थोड़ा सा बाहर का एरिया ये बोरिंग दिखाने लाई हूँ आपको, ट्यूबवेल। आजकल ये धान वान बो रखे हैं ना खेतों में, तो पानी यहीं से सप्लाई होता है। ये ज़मीन के अंदर ही अंदर पाइप लगे हुए हैं।
बहुत ज़्यादा बढ़िया है। घूमने का इधर वॉक वगैरह करने का भी बहुत बढ़िया है, गाड़ी वाड़ी तो चलती नहीं है इतनी। ये देखो मेरे पीछे पीछे एक कुत्ता भी आ गया। हमारा नहीं है वो, हमारा दूसरा है, उसका नाम इमली है। हाँ इमली ही है, सॉरी इमली नहीं, एमी कुछ ऐसे ही नाम है यार, अभी ज़्यादा दिन नहीं हो रहे ना आए हुए, याद नहीं हो रहा उसका। पता दोस्तों आप लोग जानते हैं या नहीं जानते हैं, हमारे इधर ना ये पेड़ देख रहे हैं आप लोग, ये वाली झाड़ी जो है, ये ये ना इंसारू का पेड़ है। अभी इसमें ना फल नहीं लग रहे, ये पेड़ ना छोटे छोटे हैं। तो मैं किसी दिन जाऊंगी ना तोड़ने जब दोपहर में, तो मैं आप लोगों को दिखाऊंगी इंसारू, बहुत मज़ा आता है खाने में। ये बोरिंग है, इसमें नहाने के लिए बच्चे आते हैं दिन भर। मैंने इससे पहले वाली वीडियो में आप लोगों को दिखाया भी था ब्लॉग में, कैसे बच्चे सब इसमें नहा रहे थे। एक ये है और एक है ये, एक है ये, और जो बड़े वाले हैं ना, बड़े वाले दिखाती हूँ आपको। ये देखो, ये सबसे गहरा है। एक ये है गहरा और एक वो उधर के साइड है। इसमें नहाने में बहुत मज़ा आता है। मैं भी इसके अंदर घुसी हूँ बहुत बार नहाने के लिए। और बाकी यहाँ से मैं थोड़ा सा व्यूज़ दिखाती हूँ गाँव का। ये देखो कितना सुंदर गांव है हमारा, हमारी देवभूमि, हमारा uttrakhand। इस पानी की टंकी पे तो अभी नहीं चढ़ूंगी क्योंकि मैं साथ में रिशु को लेके आई हुई हूँ ना, तो किसी और दिन मैं आऊँगी इधर तो आप लोगों को दिखाऊंगी पानी की टंकी ऊपर से। mummy ने यहाँ पे कूड़ों को जला दिया है, कूड़े के आम के पत्ते सब इकट्ठे हो रखे हैं ये। जब दिल्ली में इतनी ज़्यादा धूप हो रही है, उस समय हमारे uttrakhand का मौसम देखो कैसा है कि कंबल ओढ़ के सोना पड़ता है रात को। ये देखो अभी वंश और दीपू सो रहे हैं, इतना ठंडा हो जाता है। देखो अभी थोड़ी सी हवा चली और मेरे पपीते का पेड़ गिर गया, और वो देखो खाली पपीता ही पपीता हो रहा है। पेड़ गिर गया हमारा पपीते का। भी नहा धो के फ्रेश हो गए हैं हमारे क्यूटी पाई। हे क्यूटी पाई, बाय नहीं करना बच्चा। गांव की सबसे खास बात है ये देखो चिड़िया है, कुछ दाना चुन रही है, कुछ के लिए यहाँ रोटी रखा था वो खा रही थी, अभी उड़ गई यहाँ से। और ये पता है ये जो चिड़ियाएँ हैं ना, ये मिट्टी में लोटपोट होकर भी खेलती हैं। अब जब ये खेलेंगी तो मैं दिखाऊंगी आप लोगों को। ये देखिए चिड़िया, ये शहरों में कहाँ देखने को मिलेगी ये हरियाली, और हरियाली में ये छोटी छोटी चिड़िया।
ये देखो। गाइस ये देखिए चिड़िया मिट्टी में लोट-पोट हो रही है। कहते हैं ये वाली चिड़िया जो भगवान है उनसे प्रे करती है कि अब बारिश हो जाए, इसके लिए ये लोग मिट्टी में लोट-पोट होती है। आप लोग देख रहे हैं कितनी सारी चिड़िया है ये, कुछ दाना चुग रही है, कोई मिट्टी में लोट-पोट हो रही है। ये देखो, सच में गांव में जन्नत ही जन्नत है। तो शाम हो गई है अब, और वो उधर बच्चे कुछ वॉलीबॉल खेल रहे हैं और इधर लोग गाय भैंसे चुगा रहे हैं। वो देखो वो गाय, और इधर भी है कुछ भैंसे। और हमारा जो रिशु है वो भी वॉक के लिए निकला हुआ है। ये देखो वो अकेले ही जा रहा है इवनिंग वॉक पे। चलो चलो मम्मा आ रही है, चलो। वो वेट कर रहा है मेरा कि मम्मा क्यों रुकी हुई है। बाकी चलने लग गया वो भी अब। ये अब शायद उधर की जो भैंसें हैं उन्होंने चुग लिया है। वो बच्चे जो चुगाने गए थे भैंस, वो लोग रिटर्न आ रहे हैं अब। ये ना भांग की झाड़ियाँ हैं इधर को, ये देखो। और ये एक देख रहे हो पेड़ आप लोग, ये ना पीपल का पेड़ है, पीपल का। सूरज भगवान अब अस्त होने की कगार पे हैं। और वो वंश है और दीपू, ये लोग बैट बॉल खेल रहे हैं। ये देखो हमारा रिशु कहाँ चला गया, और वो चुपचाप वहाँ पे खड़ा है। मैं थोड़ा दिखाती हूँ आगे से। बेटा आओ, चलो आ जाओ, मम्मा के पास आ जाओ। उसको ना नाक में थोड़ा सा इचिंग हो रहा है, क्या पता पानी चेंज होने की वजह से शायद उसको थोड़ा जुकाम सा लग रहा हो। बदमाश भी तो बहुत है ना ये, दिन भर इसको मिट्टी में खेलना होता है। आओ आ जाओ आ जाओ, बोल दो बोल दो मम्मा, रिशु मम्मा बोलो, मम्मा मम्मा। अभी नहीं बोलेगा वो, चलने में बस हो रखा है। देखो आप लोग, उसको बहुत मज़ा आ रहा है गांव में, बहुत मज़ा आ रहा है बेटा रिशु बाबू। कुछ इस तरह से है हमारा प्यारा सा गांव। दोस्तों आज के ब्लॉग में इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। टेक केयर गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।